दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Cricket India. क्रिकेट का महासंग्राम यानी टाटा IPL 2022 की शुरुआत में अब कुछ ही टाइम बचा है। आईपीएल की मेगा ऑक्शंस की समाप्ति भी हो चुकी है और IPL 2022 में पार्टिसिपेट करने वाली 10 की 10 टीमों ने IPL 2022 के लिए खतरनाक स्क्वाड्स तैयार कर लिए हैं। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPL 2022 में खेलने वाली 10 की 10 टीमों के ओपनिंग पेयर्स के बारे में, जहां पर आप सभी को पता है कि सभी टीमों के स्क्वाड्स पूरी तरह से बदले, तो ऐसे में यहां पर 10 की 10 टीमों के ओपनर बल्लेबाज भी यहां पर पूरी तरह से बदल चुके हैं। और ओपनर्स के मामले में दिल्ली कैपिटल्स और लखनऊ की टीम काफी स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। वहीं दूसरी तरफ रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और गुजरात टाइटंस की टीम बहुत ही बड़ी मुसीबत में फंसी। और इस वीडियो में हम वन बाय वन IPL 2022 की 10 की 10 टीमों के ओपनिंग पेयर्स को पूरी तरह से एनालिसिस करने वाले हैं, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तो हम आपका समय यहां पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे, डायरेक्ट अपने टॉपिक पर आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स टीम के बारे में। तो आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि IPL 2022 के लिए दिल्ली कैपिटल्स की टीम में कुल 4 ओपनर बल्लेबाज मौजूद है, जो डेविड वार्नर, पृथ्वी शाह, मनदीप सिंह और टिम साइफर्ट है। लेकिन इस टीम का जो बेस्टेस्ट ओपनिंग प्लेयर बन रहा है वो यही है कि हमें यहां पर IPL 2022 में इस टीम की तरफ से डेविड वार्नर के साथ पृथ्वी शाह ओपनिंग करते हुए नजर आने वाली है। उसके बाद हम बात करते हैं माही सेना चेन्नई सुपर किंग्स के बारे में। तो IPL 2022 के लिए सीएसके के स्क्वाड्स में भी कुल 4 ओपनर बल्लेबाज मौजूद है, जहां पर ऋतुराज गायकवाड़, अंबाती रायडू, रॉबिन उथप्पा और डिवोन कॉनवे है। डिवोन कॉनवे जबरदस्त ओपनर जरूर है, लेकिन इनके बेस्ट प्लेयर की हम यहां पर बात करते हैं तो IPL 2022 में हमें चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़ के साथ रॉबिन उथप्पा ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं टीम कोलकाता नाइट राइडर्स के बारे में। तो केकेआर के पास भी IPL 2022 के लिए 4 ओपनर बल्लेबाज मौजूद है, जहां पर सुनील नारायण, नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर और अजिंक्य रहाणे मौजूद है। हालांकि ओपनिंग को लेकर काफी ज्यादा वेरिएशंस यह टीम कर सकती है, लेकिन जो इनका जो बेस्टेस्ट प्लेयर बन रहा है वो यही कि हमें IPL 2022 में इस टीम के लिए वेंकटेश अय्यर के साथ अजिंक्य रहाणे ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं विराट कोहली की टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बारे में। तो आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि आरसीबी के पास IPL 2022 के लिए 3 ओपनर्स बल्लेबाज मौजूद है, जो यहां पर विराट कोहली है, ग्लेन मैक्सवेल है और फाफ डु प्लेसिस है। आप सभी को बताना चाहूंगा कि ये तीनों खिलाड़ी मिडल ऑर्डर में भी बल्लेबाजी कर लेते हैं, जिसके चलते ओपनर्स को लेकर थोड़ी सी मुसीबत में यह टीम जरूर नजर आ रही है। लेकिन इनके बेस्टेस्ट प्लेयर की हम यहां पर बात करते हैं तो IPL 2022 में इस टीम की तरफ से हमें विराट कोहली के साथ फाफ डु प्लेसिस ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं हिटमैन सेना मुंबई इंडियंस के बारे में। तो IPL 2022 के लिए मुंबई इंडियंस की टीम के पास भी 3 ओपनर बल्लेबाज मौजूद है, जो है ईशान किशन, रोहित शर्मा और तिलक वर्मा। लेकिन उनके बेस्टेस्ट ओपनिंग प्लेयर की हम बात करते हैं, जिसको खुद आकाश अंबानी ने कंफर्म किया है कि भाई हमें IPL 2022 में मुंबई इंडियंस की तरफ से ईशान किशन के साथ रोहित शर्मा ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं गुजरात टाइटंस के बारे में। तो आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि IPL 2022 के लिए गुजरात टाइटंस के स्क्वाड्स में कुल 4 ओपनर बल्लेबाज मौजूद हैं, जो है शुभमन गिल, रिद्धिमान साहा, जेसन रॉय और डोमिनिक ड्रेक्स। हालांकि इस टीम के लिए भी यहाँ पर एक बेस्ट ओपनिंग प्लेयर ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल जरूर है, लेकिन जिनका बेस्टेस्ट प्लेयर बन रहा है वो यही है कि भाई हमें IPL 2022 में गुजरात टाइटंस की तरफ से शुभमन गिल के साथ जेसन रॉय ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स के बारे में। तो भाई लखनऊ सुपर जायंट्स के पास IPL 2022 के लिए ओपनिंग के तौर पर काफी सारे शानदार खिलाड़ी मौजूद है, जहां पर KL Rahul, Manish Pandey, Quinton de Kock और मार्कस स्टोइनिस मौजूद है। चारों खिलाड़ी जबरदस्त बल्लेबाजी ओपनिंग में कर लेते हैं, लेकिन उनका जो बेस्टेस्ट प्लेयर बन रहा है वो यही है कि भाई क्विंटन डी कॉक के साथ KL Rahul हमें IPL 2022 में लखनऊ सुपर जायंट्स की तरफ से ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं पंजाब किंग्स की।
लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा 2010 से चल रहे इंडिया के नंबर 1 गेमिंग प्लेटफॉर्म रेडी अन्ना के बारे में, जहां पे 160 प्लस गेम्स खेल सकते हैं। इनके पास 15 प्लस साइट्स और भारत में इनकी 100 से ज्यादा ब्रांचेज है। 24x7 की विड्रॉ सर्विस आपको यहां मिल जाती है। आप इनसे व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट करके सभी डिटेल्स ले सकते हैं और कमेंट बॉक्स में आपको इनके टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां पर आप सभी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं।
उसके बाद हम बात करते हैं पंजाब किंग्स की। तो पंजाब किंग्स के पास भी IPL 2022 के लिए 3 ओपनर बल्लेबाज मौजूद है, जो है शिखर धवन, जोनी बेस्टो और मयंक अग्रवाल। और इनके बेस्टेस्ट प्लेयर की हम यहां पर बात करते हैं तो IPL 2022 में इस टीम की तरफ से हमें शिखर धवन के साथ मयंक अग्रवाल ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं टीम सनराइजर्स हैदराबाद के बारे में। तो आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि हैदराबाद की टीम के पास भी IPL 2022 के लिए 3 खतरनाक ओपनर बल्लेबाज मौजूद है, जहां पर राहुल त्रिपाठी, एडन मार्कराम और ग्लेन फिलिप्स मौजूद है। और इनके बेस्टेस्ट प्लेयर की हम यहां पर बात करते हैं तो IPL 2022 में इस टीम की तरफ से हमें एडन मार्कराम के साथ राहुल त्रिपाठी ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद अंत में हम बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स के बारे में। तो राजस्थान रॉयल्स के पास भी 3 बेस्टेस्ट ओपनर बल्लेबाज मौजूद है, जो है जोस बटलर, देवदत्त पडिक्कल और यशस्वी जायसवाल। लेकिन उनके बेस्टेस्ट प्लेयर को लेकर थोड़ा कंफ्यूजन जरूर है, क्योंकि भाई आप सभी को पता है कि यशस्वी जायसवाल भी ओपनिंग करते हैं और यहाँ पर जोस बटलर भी ओपनिंग करते हैं, देवदत्त पडिक्कल भी ओपनिंग करते हैं, लेकिन लेफ्ट लेफ्ट प्लेयर यानी भाई यशस्वी जायसवाल और देवदत्त पडिक्कल के साथ यह टीम नहीं जाएगी। तो ऐसे में यहां पर देवदत्त पडिक्कल के साथ जोस बटलर हमें IPL 2022 में राजस्थान रॉयल्स की ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। तो दोस्तों कुछ ऐसे IPL 2022 के लिए सभी टीमों के ओपनिंग प्लेयर्स, आपके मुताबिक कौन सी टीम का ओपनिंग प्लेयर है सबसे खतरनाक, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की वीडियो में इतना ही। ज्यादा इंफॉर्मेशन के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए cricket India. Thanks for watching.